Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Gents half sweater, full sweater, jacket, ladies sweater, cardigan, कोटी, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, कैप, ब्लैंकेट आदि में बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और रॉन्ग साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने फोर के मल्टीपल में फंदे डालने हैं और प्लस हमने टू फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, अब देखिए रॉन्ग साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे। अब देखिए हमारा ये पैटर्न फोर के मल्टीपल में आएगा। तो देखिए फोर फंदों में से देखिए दो फंदे सीधे आ जाएंगे। चार फंदों में से हमने दो फंदे सीधे बुनने हैं और दो फंदे उल्टे बुनने हैं। ये देखिए, अब यही प्रोसेस आगे रिपीट करेंगे। धागा पीछे, दो फंदे सीधे, एक दो, फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, लास्ट का फंदा भी उल्टा बुन लेंगे। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, ये पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे और देखिए नेक्स्ट देखिए जो दो सीधे फंदे दिखाई दे रहे हैं इनको हम उल्टा बुनेंगे। दो सीधे फंदों को हमने उल्टा बुन लेना है, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट देखिए ये दो उल्टे फंदे दिखाई दे रहे हैं, इनमें हमारा पैटर्न आ जाएगा। तो एक फंदा आगे करेंगे और ऐसे स्पेस में सिलाई डालेंगे और देखिए एक फंदा बना लेंगे। एक फंदा बना, फिर धागा अपनी साइड करेंगे, इससे हमारा दूसरा फंदा बनेगा। फिर देखिए उसी होल में जहाँ पे से हमने फर्स्ट फंदा बनाया उसी होल में हम सिलाई डालेंगे और एक फंदा बना लेंगे। ये देखिए एक फंदा बनाया। फिर देखिए अब इन दो फंदों को एक साथ बुनेंगे। तो ऐसे देखिए बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे और दो का एक कर देंगे इस तरीके से। देखिए ये देखिए दो फंदों से हमारे चार फंदे आ गए। अब इन दो फंदों को ऐसे स्लिप कर देंगे। ये देखिए दो फंदों से हमारे चार फंदे आ गए। अब देखिए इन चार फंदों में से देखिए पहला फंदा छोड़ेंगे, दूसरा फंदा ऐसे लेफ्ट नीडल में उठाएंगे, तीसरा फंदा छोड़ेंगे और चौथे नंबर का जो फोर्थ नंबर का फंदा है इसे लेफ्ट नीडल में उठाएंगे। ऐसे इन दो फंदों को इन दो फंदों के ऊपर से उतार के स्लिप कर देंगे इस तरीके से। ये देखिए फिर धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे। देखिए हमारा पैटर्न रिपीट होने लग गया, दो फंदे उल्टे आएंगे, दो फंदों में पैटर्न आएगा। तो देखिए ये एक फंदा हो गया, धागा अपनी साइड दो, फिर उसी होल में सिलाई डालेंगे तीन, फिर इन दो फंदों को एक साथ बुनेंगे ऐसे बैक साइड की तरफ से सिलाई डालते हुए। ये देखिए ये दो फंदों से हमने चार फंदे बना दिए। अब इनमें से दो फंदे उठाएंगे, पहला फंदा छोड़ेंगे, सेकंड नंबर का फंदा उठाएंगे, तीसरा फंदा छोड़ेंगे और देखिए ये फोर्थ नंबर का फंदा उठा लेंगे। आगे के दो फंदों के ऊपर से उतार के इनको स्लिप कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से ये हमारा पैटर्न आने लग जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट हम यही प्रोसेस रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदों में पैटर्न आएगा, एक फंदा आगे करेंगे, ऐसे स्पेस में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बना लेंगे, फिर धागा अपनी साइड, इससे दूसरा फंदा बन जाएगा, फिर उसी होल में हम सिलाई डालेंगे, ये तीसरा फंदा बन जाएगा। फिर इन दो फंदों को एक साथ बुनेंगे तो ऐसे बैक लूप की तरफ से, देखिए बैक साइड की तरफ से, और ये देखिए ऐसे, फिर इन दो फंदों को उठाएंगे, ये दो फंदे जो अलग से दिखाई दे रहे हैं उभरे हुए, इनको उठाएंगे और आगे के दो फंदों के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे। फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, दो फंदों में पैटर्न आ जाएगा, एक, ये दो, तीन, फिर इन दो फंदों को ऐसे बैक साइड की तरफ से एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे, दो फंदों से चार फंदे बने, इनमें से देखिए ये दो फंदे उठाएंगे, आगे के दो फंदों के ऊपर से उतार के इनको स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से थर्ड रो, अब थर्ड रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। तो देखिए पहला फंदा उतारेंगे, नेक्स्ट देखिए दो फंदे उल्टे आ जाएंगे। ये देखिए फ्रंट साइड से जिन फंदों में पैटर्न आया है ये फंदे रॉन्ग साइड से उल्टे आएंगे, धागा पीछे कर लेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो फंदे उल्टे हैं ये रॉन्ग साइड से सीधे आएंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फोर्थ रो, अब फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे ही रहेगा। अब नेक्स्ट देखिए जो ये दो उल्टे फंदे दिखाई दे रहे हैं इसमें हमारा पैटर्न शिफ्ट हो जाएगा। तो देखिए एक फंदा आगे करेंगे, ऐसे स्पेस में सिलाई डालेंगे और ये देखिए एक फंदा बनाया, दूसरा फंदा धागा अपनी साइड करके बन जाएगा, तीसरा फंदा उसी होल में हम सिलाई डालेंगे और चौथा फंदा इन दोनों फंदों को एक साथ बुनेंगे। ऐसे बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे इस तरीके से। ये देखिए दो फंदों से ये चार फंदे बन गए। पहला फंदा छोड़ेंगे, सेकंड फंदा उठाएंगे लेफ्ट नीडल में, तीसरा फंदा छोड़ेंगे और फोर्थ फंदा, चौथे नंबर का फंदा लेफ्ट नीडल में उठाएंगे। अब इन दोनों फंदों को आगे के दो फंदों के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे, धागा अपनी साइड। अब नेक्स्ट देखिए ये पैटर्न वाले दो सीधे फंदे दिखाई दे रहे हैं, इनको उल्टा बुनेंगे। ये देखिए दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, नेक्स्ट पैटर्न आ जाएगा। दो फंदों से यहाँ पे चार फंदे बनेंगे, एक दो तीन चार। ये देखिए चार फंदे बन गए। अब इनमें से पहला फंदा छोड़ेंगे, सेकंड नंबर का फंदा उठाएंगे, तीसरा फंदा छोड़ेंगे और चौथे नंबर का फंदा उठाएंगे, आगे के दो फंदों के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे। फिर दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, फिर देखिए यहाँ पे ये दो से चार फंदे बना लेंगे। ये देखिए फिर इन दो फंदों को उठाएंगे, आगे के दो फंदों के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे आ जाएंगे, धागा पीछे, यहाँ पे पैटर्न आएगा, धागा अपनी साइड, लास्ट के दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। ये देखिए अब रॉन्ग साइड से देखिए जो हमारी फिफ्थ रो आएगी उसको हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। यही चार सिलाइयों का पैटर्न हमने बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ subscribe करना ना भूलें। Thank you.